प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल एनडीए के तमाम नेताओं को बिठाकर तेजस्वी यादव का वीडियो उनको दिखाया। तेजस्वी यादव का वीडियो दिखाकर मानो नरेंद्र मोदी ने कहा कि इसी लड़के से चुनौती है, इसी लड़के को हराना है। और इन तमाम बातों को लेकर राष्ट्रीय जनता दल Facebook पर तेजस्वी यादव का एक वीडियो भी डालती है, एक लंबा चौड़ा पोस्ट लिखती है और कहती है कि खबर के मुताबिक भारत के प्रधानमंत्री ने हमारे नेता तेजस्वी यादव के वीडियो को अपनी भरी बैठक में सबके सामने चलवाया और तेजस्वी यादव के वीडियो को सबको दिखाया। अब उस वीडियो में ऐसा क्या है, उस वीडियो को नरेंद्र मोदी ने चलवाया तो क्यों चलवाया और राष्ट्रीय जनता दल ऐसा कैसे कह रही है, इन तीनों चीजों पर आगे एक एक करके बातचीत करेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले राष्ट्रीय जनता दल का वो Facebook पोस्ट देखिए। वो लिखते हैं कि खबर है कि दिल्ली के अशोक होटल में कमल छाप वॉशिंग मशीन वालों की बैठक में तेजस्वी यादव जी का यह वीडियो चलाया गया। फिर भाजपा की वॉशिंग मशीन में धुले धुलाए परिवारवादी लोग एक दूसरे को टुकुर टुकुर निहारते रहे, जिसके पश्चात भाजपाइयों को आगे से परिवारवाद का प भी बोलने से मना कर दिया गया। अब आप इस बात को समझिए कि तेजस्वी यादव विधानसभा में, विधानसभा के पटल पर एक ऐसा भाषण देते हैं जो भाषण वायरल होता है। तेजस्वी यादव जितना देर बोलते रहते हैं उतना देर पूरा सदन एकदम शांत रहता है। और तेजस्वी यादव कहते क्या है तो वो लगातार एक एक करके 40-50 नेताओं का नाम गिनाते हैं और कहते हैं कि तुम हिसाब दो भारतीय जनता पार्टी वालों कि तुम्हारे पार्टी में परिवारवाद है कि नहीं है। तेजस्वी यादव वहां पर राजनाथ सिंह के लड़के का नाम लेते हैं, पंकज सिंह, कहते हैं कि उनका लड़का विधायक है तो वो परिवारवाद है कि नहीं है। वो तमाम पूर्व मुख्यमंत्री के बेटों का नाम लेते हैं जो मंत्री हैं, कहते हैं ये परिवारवाद है कि नहीं है। और अब राष्ट्रीय जनता दल कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी के बैठक में, मतलब कि एनडीए के बैठक में कल उस वीडियो को चलाया गया और वो लिख रहे हैं कि खबर है कि कमल छाप वालों ने जो दिल्ली के अशोक होटल में बैठक की उसमें वीडियो हमारे नेता का चलवाया। अब नेता का वीडियो चला कि नहीं चला यह तो नहीं पता, लेकिन इधर राष्ट्रीय जनता दल अपने Facebook पर आकर लिखती है और इधर सोशल मीडिया पर कुछ लोग इसको सच मानकर लिखने लगते हैं कि वाकई में अब तेजस्वी यादव का कद इतना बड़ा हो गया कि प्रधानमंत्री देश के अपनी बैठकों में उनका वीडियो चलाकर कहते हैं कि इस लड़के को देखिए और ये जो बातें कर रहा है, अब उन बातों को सुनकर आपको परिवारवाद का प भी नहीं बोलना है। कुल मिलाकर अगर राष्ट्रीय जनता दल का Facebook पोस्ट देखेंगे तो आपको लगेगा कि एक मजाक है, एक कटाक्ष है, एक तंज है, लेकिन कुछ लोग इसको असल में समझकर या असल में समझ रहे हैं कि वाकई में नरेंद्र मोदी ने तेजस्वी यादव का वीडियो वहां पर चला दिया। हमने आपको बताया कि वीडियो में क्या है। तेजस्वी यादव वहां पर कई मिनट तक लगातार नेताओं का नाम गिनाते रह जाते हैं, जो परिवारवाद की बदौलत आज भारतीय जनता पार्टी में राजनीति कर रहे हैं। और उसी वीडियो का जिक्र आरजेडी करते हुए कहती है कि तेजस्वी यादव का यह वीडियो खबर है कि एनडीए की बैठक में चलाया गया। फिलहाल जो नरेंद्र मोदी के साथ एनडीए की बैठक हुई, इसमें एनडीए का कुनबा आप देखिए, पीछे चिराग पासवान, चाचा ठीक बगल में नरेंद्र मोदी, बिहार के उपेंद्र कुशवाहा और इन तमाम और नेताओं को देखिए, जिसमें एकनाथ शिंदे से लेकर भारतीय जनता पार्टी के राजनाथ सिंह, तमाम वो नेता मौजूद हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल सबको संबोधित किया और सबको इस जोश के साथ तैयार किया कि आपको 2024 का लोकसभा चुनाव जीतना है और आप सब मिलकर एनडीए को लोकसभा का चुनाव जिताएंगे। अब वीडियो वाली बात पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बाकी आखिरी में हम जाते जाते इतना कहेंगे कि राष्ट्रीय जनता दल ने शायद यह कटाक्ष के रूप में लिखा है, तंज के रूप में लिखा है, बल्कि असलियत में कोई ऐसी खबर नहीं आई कि भारत के प्रधानमंत्री ने तेजस्वी यादव का वीडियो अपनी बैठक में दिखाया हो, चलाया हो और तमाम नेताओं को कहा हो कि इस लड़के को आप लोग सुनिए। बाकी आगे अगर कुछ और जानकारी, कुछ और अगर अपडेट आता है तो वो तमाम जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।